Hello friends, firstly a pleasant good morning to all of you. I am Ravina Shekhawat and welcome to my YouTube channel Sparking Future S Shekhawat bankers. Friends, as always मैं लेकर आई हूँ आपके लिए वीकली करंट अफेयर सेशन। इसमें ऑल वीक के सभी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो कवर किए हैं। देन स्टार्ट करते हैं हमारा आज का पहला क्वेश्चन। भारत नेपाल लिंक नहर के लिए हेड रेगुलेटर कार्यों का शिलान्यास किसने किया? इसके ऑप्शंस हैं ए के सिंह, ज्योत्सना सूरी, के पी शर्मा, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है ए के सिंह। ए के सिंह ने भारत नेपाल लिंक नहर के लिए हेड रेगुलेटर कार्यों का शिलान्यास किया है। ए के सिंह एन एच पी सी के अध्यक्ष और सीईओ हैं। इन्होंने उत्तराखंड के चौरानवे पॉइंट दो मेगावाट टनकपुर पावर स्टेशन के बैराज से भारत नेपाल लिंक नहर के हेड रेगुलेटेड कार्यों का शिलान्यास किया है। यह परियोजना भारत और नेपाल के बीच महाकाली संधि के बीच हुई। महाकाली नदी का जल विवाद था भारत और नेपाल का, और इसको ख़त्म करने के लिए उन्नीस सौ छियानवे में महाकाली संधि हुई थी। यह जो लिंक नहर है इसका, इसकी जो लंबाई है वो है एक पॉइंट दो किलोमीटर। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, भारत उज्बेकिस्तान के पहले आभासी शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की? इसके ऑप्शंस हैं एस जयशंकर, नरेंद्र मोदी, डॉक्टर हर्षवर्धन, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है नरेंद्र मोदी। नरेंद्र मोदी ने भारत उज्बेकिस्तान के पहले आभासी शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता की। यह द्विपक्षीय शिखर सम्मेलन इसमें उज्बेकिस्तान गणराज्य के राष्ट्रपति शावकत मिरोमोनोविच मिर्जियावे ने सह अध्यक्षता की थी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के साथ, और इसके अलावा नौ समझौतों पर हस्ताक्षर भी हुए हैं। इसके अलावा एससीओ की अठारहवीं बैठक बीस अक्टूबर दो हज़ार बीस को हुई थी। यह उज्बेकिस्तान के ताशकंद से आयोजित हुई थी, जहां भारत का प्रतिनिधित्व सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने किया। इसके अलावा छह नवंबर दो हज़ार बीस को भारत इटली आभासी शिखर सम्मेलन हुआ। इसमें प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी और इटली के प्राइम मिनिस्टर ग्यूसेपे कोंटे ने सह अध्यक्षता की थी। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, पांचवी Bharat Myanmar drug control cooperation आयोजित हुई, इसमें भारत की तरफ से प्रतिनिधित्व किसने किया था? इसके ऑप्शंस हैं अमित शाह, नरेंद्र मोदी, रागे, राकेश अस्थाना, श्रीपद येसो नाइक। इसका राइट आंसर है राकेश अस्थाना। राकेश अस्थाना ने पांचवी भारत म्यांमार बैठक ड्रग कंट्रोल कॉरपोरेशन आयोजित हुई थी, इसमें भारत की तरफ से हिस्सा लिया था और म्यांमार की तरफ से ड्रग इन्फोर्समेंट डिवीजन के कमांडर ब्रिगेडियर जनरल विनमिंग ने की है। एनसीबी नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो यह भारत में गृह मंत्रालय के अधीन आती है और इसके जो महासचिव हैं वो हैं राकेश अस्थाना। म्यांमार, म्यांमार की राजधानी है नेपिडाव, मुद्रा है कायत और अध्यक्ष हैं यू विन मिंट। इसके अलावा नवंबर 2020 में भारत म्यांमार के बीच संयुक्त व्यापार समिति की सातवीं बैठक हुई है, जिसमें पीयूष गोयल ने हिस्सा लिया था। इसके अलावा भारत कतर ने निवेश के लिए परियोजनाओं की पहचान के लिए एक टास्क फोर्स का गठन किया है। मीन्स मार्केट ढूंढना और वहां पर नई परियोजनाएं स्टार्ट करना, इसके लिए यहाँ इन पर एक नज़र रखने वाले एक टास्क फोर्स का गठन किया है। इसके अलावा पांचवा भारत जल प्रभाव शिखर सम्मेलन 2020 भी आयोजित हुआ, जिसमें गजेंद्र सिंह शेखावत ने उद्घाटन किया, क्योंकि गजेंद्र सिंह शेखावत हमारे जल शक्ति मंत्री हैं। इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है जोधपुर, राजस्थान। इसके अलावा भारत और म्यांमार ड्रग कंट्रोल कोऑपरेशन भी हुआ। यह द्विपक्षीय जेडब्ल्यूजी बैठक आयोजित हुई है। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, विकासशील देशों के युवा गणितज्ञ 2020 के लिए रामानुजन पुरस्कार जीतने वाली पहली ब्राजील की गैर भारतीय का, का क्या नाम है? इसके ऑप्शंस हैं कैरोलिना अराजुओ, आतिश दाम्बोलकर, कार्लोस केनिंग, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है कैरोलिना अराजुओ। कैरोलिना अराजुओ ने विकासशील देशों में युवा गणितज्ञों 2020 के लिए रामानुजन पुरस्कार जीता है। ये ब्राजील की गैर भारतीय हैं। आईएमयू अंतर्राष्ट्रीय गणितीय संघ की ये महिलाओं की समिति की उपाध्यक्ष रह चुकी है। मीन्स आईएमयू की महिलाओं की जो समिति होती है आईएमयू में, उसकी अध्यक्ष रह चुकी हैं और ये इन्होंने गणितज्ञ श्रीनिवासन रामानुजन पुरस्कार जीता है। और यह पुरस्कार जो श्रीनिवासन रामा, रामानुज थे इनके नाम पर रखा गया है। आईएमयू के जो प्रेसिडेंट हैं वो हैं प्रोफेसर कार्लोस केनिंग, सचिव हैं बर्लिन, जर्मनी। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम 2021 की मेजबानी कौन करेगा? इसके ऑप्शंस हैं भारत, सिंगापुर, रूस, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है Singapore. Singapore world economic forum 2021 की मेजबानी करेगा। यह 13 से 16 मई 2021 में आयोजित किया जाएगा। इसके अलावा 2021 की ग्लोबल टेक्नोलॉजी गवर्नेंस समिट की भी मेजबानी टोक्यो करेगा। W E F world economic forum इसके संस्थापक हैं क्लाउस श्वाब, हेडक्वार्टर है जिनेवा स्विट्जरलैंड। सिंगापुर, सिंगापुर की जो राजधानी वो सिंगापुर ही है। उसके प्राइम मिनिस्टर हैं ली ह्यूसन लुंग और मुद्रा है सिंगापुर डॉलर। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, हाल ही में फायर सेफ्टी सर्टिफिकेट की प्रक्रिया का आधुनिकीकरण करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? इसके ऑप्शंस हैं गुजरात, तमिलनाडु, केरल, मध्य प्रदेश। इसका राइट आंसर है गुजरात। गुजरात ने फायर सेफ्टी सर्टिफिकेशन को डिजिटल कर दिया है। अब डिजिटली मिल सकता है फायर सेफ्टी सर्टिफिकेशन और यह करने वाला गुजरात पहला राज्य बना है। गुजरात के सीएम हैं विजय रूपाणी, राजधानी है गांधीनगर, राज्यपाल हैं आचार्य देवव्रत, तैंतीस जिले हैं, राज्यसभा की ग्यारह सीटें हैं, लोकसभा की छब्बीस सीटें हैं। इसमें कुछ इम्पोर्टेंट जो राष्ट्रीय उद्यान है जैसे गिर राष्ट्रीय उद्यान, Velvada black buck national park, Vansda national park, machine marine national park. इसके अलावा चार नवंबर 2020 को गुजरात के जामनगर एयरबेस पर तीन राफेल फाइटर जेट्स उतारे थे। यह राफेल फाइटर का दूसरा बैच था। इससे पहले पहला बैच जो कि आया था जिसमें पांच राफेल जेट थे वो हरियाणा के अंबाला जिले में तैनात हैं। अब टोटल आठ हो गए हैं और अभी छत्तीस जो राफेल हैं वो आने बाकी हैं। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, हाल ही में किसने छठवीं अंतर्राष्ट्रीय ऑनलाइन स्टिंग चैंपियनशिप आईओएससी में 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है? इसके ऑप्शंस हैं मार्टिन स्टम्फ, यशवर्धन, ओलेक्जेंडर हल्किन, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है हर्षवर्धन। भारत के हर्षवर्धन ने छठवीं अंतर्राष्ट्रीय ऑनलाइन स्टिंग चैंपियनशिप में 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है। इसके अलावा जो मार्टिन स्टम्फ हैं इन्होंने सिल्वर मेडल जीता है। ये ऑस्ट्रिया से संबंध रखते हैं और ओलेक्जेंडर होल्किन इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है और ये यूक्रेन से हैं।
सत्रह वर्षीय यशवर्धन शूटिंग में वर्ल्ड में पच्चीसवें स्थान पर हैं। हमारा आज का अगला question, Abu Dhabi Grand Prix 2020 किसने जीता? इसके ऑप्शंस हैं Toro Rosso, Max Verstappen, Valtteri Bottas, Lewis Hamilton. इसका राइट आंसर है मैक्स वेरस्टेपेन। मैक्स वेरस्टेपेन ने अबू धाबी ग्रैंड प्रिक्स 2020 जीता है। ये रेडबुल रेसिंग होंडा का प्रतिनिधित्व करते हैं। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, हाल ही में यूनेस्को ने यूनेस्को बांग्लादेश बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान इंटरनेशनल पुरस्कार देने का प्रस्ताव अपनाया है। यह कौन से क्षेत्र में दिया जाएगा? इसके ऑप्शंस हैं अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में, संस्कृति के क्षेत्र में, स्वास्थ्य के क्षेत्र में, विज्ञान के क्षेत्र में। इसका राइट आंसर है अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में। क्रिएटिव इकोनॉमी के क्षेत्र में यूनेस्को बांग्लादेश बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान इंटरनेशनल पुरस्कार देने का प्रस्ताव अपनाया है यूनेस्को ने। और जो ये मुजीबुर रहमान है ये बांग्लादेश के राष्ट्रपिता माने जाते हैं। यूनेस्को संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन, इसके महानिदेशक हैं ओड्रे अजोले, हेडक्वार्टर है पेरिस, फ्रांस। इसमें सदस्य हैं एक सौ तिरानवे देश। बांग्लादेश के देश की जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो हैं शेख हसीना, राजधानी है ढाका। इसके अलावा बांग्लादेश इंडिया कॉटन फेस्टिवल 2020 भी मनाया गया है। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, डब्ल्यू एच ओ ने lives in the balance summit में भारत विश्व स्तर पर महिलाओं, बच्चों, किशोरों के लिए आवश्यकताएं सेवाएं प्रदान करने के लिए कितने बिलियन डॉलर देगा? इसके ऑप्शंस हैं पाँच बिलियन डॉलर, चार बिलियन डॉलर, तीन बिलियन डॉलर, दो बिलियन डॉलर। इसका राइट आंसर है दो बिलियन डॉलर। डब्ल्यू एच ओ ने lives in the balance summit में भारत दो बिलियन डॉलर देगा महिलाओं, बच्चों और किशोरों की आवश्यकताएं सेवाएं प्रदान करने के लिए। डब्ल्यू एच ओ इसके महानिदेशक हैं टेड्रोस अदनोम और हेडक्वार्टर है जिनेवा स्विट्जरलैंड में। और live in the balance summit यह core group W H O's partnership for maternal newborn and child health और यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज द्वारा आयोजित किया गया था। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, आईएमआई द्वारा आयोजित आभासी नौवीं सस्टेनेबल माउंटेन डेवलपमेंट समिट 2020 कहाँ आयोजित हुई? इसके ऑप्शंस हैं देहरादून उत्तराखंड, मंडी हिमाचल प्रदेश, श्रीनगर जम्मू और कश्मीर, जयपुर राजस्थान। इसका राइट आंसर है देहरादून उत्तराखंड। आईएमआई द्वारा आयोजित नौवीं सस्टेनेबल माउंटेन डेवलपमेंट समिट 2020 में 20 यह देहरादून उत्तराखंड में आयोजित किया गया था और यह इंटीग्रेटेड माउंट इनिशिएटिव आईएमआई द्वारा और SDFU sustainable development forum Uttaranchal द्वारा आयोजित किया गया था। यूएन ने अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस के अवसर पर इस, इसको मनाया था। चीफ गेस्ट हैं उत्तराखंड के सीएम त्रिवेंद्र सिंह रावत और मेघालय के सीएम कोनराड संगमा। एसएमडीएस एक वार्षिक शिखर सम्मेलन, एसएमडीएस यही सस्टेनेबल माउंटेन डेवलपमेंट समिट, यह वार्षिक शिखर सम्मेलन है जिसका आयोजन आईएमआई द्वारा पहाड़ों और पहाड़ियों के मुद्दों पर चर्चा करने के लिए किया था। आईएमआई इंटीग्रेटेड माउंट इनिशिएटिव, इसके चीफ हैं प्रेमदास राय, हेडक्वार्टर है नई न्यू दिल्ली और उत्तराखंड, इसके सीएम है त्रिवेंद्र सिंह रावत, राज्यपाल हैं बेबी रानी मौर्य, राज्यसभा की तीन सीटें और लोकसभा की पांच सीटें हैं। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, कौन से राज्य ने छात्रों के लिए ऑनलाइन कौशल विकास कार्यक्रम के लिए आईएमबी के साथ साझेदारी की है? इसके ऑप्शंस हैं आंध्र प्रदेश, केरल, मध्य प्रदेश, तेलंगाना। इसका राइट आंसर है तेलंगाना। तेलंगाना राज्य ने छात्रों के लिए ऑनलाइन कौशल विकास कार्यक्रम के लिए आईबीएम के साथ साझेदारी की है। आईबीएम इंटरनेशनल बिजनेस मशीन और आईबीएम एक वर्ष के लिए मुफ्त डिजिटल शिक्षा मंच देगा ओपन टी टेक। यह क्या है? ओपन टी टेक शिक्षा मंच है छात्रों को और इसके माध्यम से तीस हजार छात्रों को शिक्षा प्रदान करेगा। आईबीएम एक अमेरिकी मल्टीनेशनल कंपनी है। 1911 में इसकी स्थापना हुई थी। तेलंगाना इसका, इसकी जो राजधानी है हैदराबाद, तैंतीस जिले हैं। सीएम है चंद्रशेखर राव। इसमें कुछ ऐतिहासिक मॉन्यूमेंट्स जैसे चार मीनार, वारंगल किला, कुंतला वाटरफॉल आदि। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, हाल ही में कौन से देश में हैवी लिफ्ट Angara A five space rocket launch किया है? इसके ऑप्शन है फ्रांस, रूस, अमेरिका, चीन। इसका राइट आंसर है रूस। रूस ने heavy lift Angara A five space rocket launch किया है। अंगारा ए फाइव रूस के सबसे भारी पेलोड को कक्षा में ले जाने के लिए प्रोटोन एम रॉकेट की जगह लेगा। अंगारा यह एक साइबेरियन नदी के नाम पर रखा गया है जो कि बैकाल झील से निकलती है। रूस की जो स्पेस एजेंसी है वो है रोसकोसमोस। इसके जो महानिदेशक हैं वो हैं दिमित्री ओलेगोविच रोगोजिन। इसका हेडक्वार्टर है मॉस्को, रूस। रूस के राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन। इसके अलावा चाइना, चीन ने चांग फाइव के जरिए दुनिया का दूसरा देश बन गया है चांद की सतह पर अपना झंडा लगाने वाला। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, क्रिसिल के अनुसार सितंबर 2020 में फाइनेंशियल ईयर 2021 के लिए अनुमानित जीडीपी कितनी है? इसके ऑप्शन हैं minus eight percent, minus seven point five percent, minus seven point seven percent, minus six percent. इसका राइट आंसर है minus seven point seven percent. CRISIL के अनुसार 2020 में जो हमारा आने वाला फाइनेंशियल ईयर है 2021 मीन्स थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 को ख़त्म होगा ये फाइनेंशियल ईयर, और इसकी यह इसकी जो अनुमानित जीडीपी है वो है माइनस सेवन पॉइंट सेवन प्रतिशत। क्रिसिल के जो एमडी और सीईओ हैं वो है आशु सुयस, हेडक्वार्टर है मुंबई, महाराष्ट्र। इसकी जो पेरेंट कंपनी है वो है स्टैंडर्ड एंड पुअर्स। इसके अलावा आईसीआरए निवेश सूचना और credit rating agency of India, इन्होंने भी जो फाइनेंशियल ईयर 2021 है इसकी जो जीडीपी है इसका अनुमान लगाया है वो है सात पॉइंट आठ, सेवन पॉइंट एट परसेंट के आसपास। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, हाल ही में कौन से देश ने भूमध्य सागर के ऊपर multi range missile defence system का सफल परीक्षण किया है? इसके ऑप्शंस हैं ईरान, अमेरिका, इजराइल, चीन। इसका राइट आंसर है इजराइल। इजराइल ने भूमध्य सागर के ऊपर three multi range missile defence system का सफल परीक्षण किया है। और क्यों किया है? क्योंकि इजराइल और ईरान के बीच अभी तनाव बढ़ रहा है, इसलिए इजराइल ने ये जो ये जो three multi range missile defence system है इसका सफल परीक्षण किया है। और इजराइल ने इजराइल मिसाइल डिफेंस ऑर्गेनाइजेशन के ने यूएस की मिसाइल डिफेंस एजेंसी के साथ मिलकर three multiple range missile defence system बनाया है। इसमें तीन तीन इम्पोर्टेंट जो मिसाइल हैं, जैसे एरो नाम है ये एरो, और डेविड्स सेलिंग और आयरन डोम। एरो एक एंटी बैलिस्टिक मिसाइल है, यह जो लॉन्ग रेंज की जो मिसाइल है उनको धराशायी कर सकती है। और डेविड सेलिंग यह एक मीडियम रेंज की मिसाइल को गिरा सकती है। इसके अलावा जो आयरन डोम है, जो इसका थर्ड इंपॉर्टेंट पार्ट है, यह एयर डिफेंस सिस्टम है। इजराइल, इजराइल के जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो हैं बेंजामिन नेतन्याहू। राजधानी है यरूशलेम और मुद्रा है न्यू शेकेल। हमारा आज का अगला question, prime minister Narendra Modi ने कौन से राज्य में दुनिया के सबसे बड़े रिन्यूएबल एनर्जी पार्क का शिलान्यास किया है? इसके ऑप्शंस हैं तमिलनाडु, गुजरात, केरल, महाराष्ट्र। इसका राइट आंसर है गुजरात। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने गुजरात के कच्छ में इस परियोजना का शिलान्यास किया है, दुनिया के सबसे बड़े रिन्यूएबल एनर्जी पार्क का। भारत पाक की सीमा के पास धोर्डो में स्थित है यह रिन्यूएबल एनर्जी पार्क और यह सौर ऊर्जा और पवन ऊर्जा दोनों को उपयोग में लेता है। गुजरात के सीएम है विजय रूपाणी, राज्यपाल है आचार्य देवव्रत, राजधानी है गांधीनगर। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, कौन सी राज्य सरकार ने किसानों के लिए वाईएसआर फ्री फसल बीमा योजना शुरू की है? इसके ऑप्शन हैं तेलंगाना, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश सरकार ने किसानों के लिए वाईएसआर फ्री फसल बीमा योजना शुरू की है। इस योजना के तहत बारह सौ बावन करोड़ रुपए सीधे 9.48 लाख किसानों के खातों में जाएंगे। आंध्रा के सीएम जगन मोहन रेड्डी, राजधानी है अमरावती, तेरह जिले हैं, राज्यसभा की ग्यारह सीटें हैं और लोकसभा की पच्चीस सीटें हैं। इसमें कुछ इम्पोर्टेंट हवाई अड्डे जैसे विशाखापत्तनम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, विजयवाड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, तिरुपति अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। इसमें त्योहार हैं जैसे उगादी, मकर संक्रांति, लुम्बिनी उत्सव। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, चाबहार के संयुक्त उपयोग के लिए पहली TWG meeting Bharat Iran Uzbekistan के बीच हुई। चाबहार पोर्ट किस देश में है? इसके ऑप्शंस हैं ओमान, ईरान, भारत, उज्बेकिस्तान। इसका राइट आंसर है ईरान। चाबहार पोर्ट ईरान में है और यह, यह क्यों, यह जो मीटिंग हुई थी भारत, ईरान और उज्बेकिस्तान की। क्यों? क्योंकि ये जो उज्बेकिस्तान है, ये चाबहार जो पोर्ट है, इसको यूज़ करना चाहता है। इसके लिए यह त्रिपक्षीय मीटिंग हुई थी और ईरान और उज्बेकिस्तान ने भारत के प्रस्ताव को समर्थन किया कि चाबहार दिवस मनाया जाएगा अंतर्राष्ट्रीय समुद्री शिखर सम्मेलन के अवसर पर। चाबहार पोर्ट ओमान की खाड़ी में ईरान के दक्षिणी पूर्वी हिस्से में स्थित है और अब यह भारत द्वारा विकसित किया जा रहा है। ईरान ईरान के जो राष्ट्रपति हैं हसन रूहानी, राजधानी है तेहरान, मुद्रा है ईरानी रियाल। उज्बेकिस्तान उज्बेकिस्तान के राष्ट्रपति हैं शावकत मिर्जियायेव और राजधानी है ताशकंद। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, हाल ही में फोर्ब्स 2020 हाई पेड सेलिब्रिटीज शीर्ष रिपोर्ट में शीर्ष पर कौन है? इसके ऑप्शंस हैं Kylie Jenner, Kanye West, Roger Federer, Cristiano Ronaldo. इसका राइट आंसर है Kylie Jenner. Kylie Jenner Forbes 2020 की हाई पेड सेलिब्रिटीज रिपोर्ट में शीर्ष पर हैं, टॉप पर हैं। ये मशहूर मीडिया पर्सनैलिटी और काइली कॉस्मेटिक की फाउंडर हैं। फोर्ब्स इसके जो प्रधान संपादक हैं वो हैं स्टीव फोर्ब्स। हेडक्वार्टर है न्यू जर्सी, यूएस। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, यूएनडीपी द्वारा जारी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स 2020 में भारत कौन से स्थान पर है? इसके ऑप्शंस हैं एक सौ उनतीस, एक सौ तीस, एक सौ इकतीस, एक सौ नवासी। इसका राइट आंसर है एक सौ इकतीस। भारत यूएनडीपी द्वारा जारी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में एक सौ इकतीसवें स्थान पर है और यहाँ पर जो टोटल देश लिए गए थे वो 189, एक सौ नवासी देशों में भारत एक सौ इकतीसवें स्थान पर है। और 2019 की रिपोर्ट के अनुसार हम एक सौ उनतीसवें स्थान पर थे, जो कि खिसक कर एक सौ इकतीसवें स्थान पर आ गए हैं। अगर शीर्ष में देखा जाए तो शीर्ष पर नॉर्वे है जीरो पॉइंट नौ पाँच सात अंकों के साथ और सेकंड नंबर पर दो देश हैं, आयरलैंड और स्विट्जरलैंड जीरो पॉइंट नौ पाँच पाँच अंकों के साथ और भारत को अंक मिले थे जीरो पॉइंट छः चार पाँच। और इसमें जो पैरामीटर लिए गए थे life expectancy, per capita income और एजुकेशन, और एक सौ नवासीवें स्थान पर रहा, मतलब सबसे कम, सबसे पीछे पीछे वो है Niger, UNDP, United Nation Development Programme.
इसके जो प्रशासक हैं वो हैं अचिम स्टेनर, हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क यूएस। इसके अलावा यूएनईपी ने young championship of the earth के लिए सात उद्यमियों को चुना, सात लोगों को। इसमें एक भारतीय भी हैं जिनका नाम विद्युत मोहन है और ये भी एक व्यवसायी हैं। United Nation Environment Programme UNEP, इसका हेडक्वार्टर है नैरोबी केन्या और इसके कार्यकारी निदेशक हैं इंगर एंडरसन। हमारा आज का अगला question, OCA Olympic Council of India ने एशियाई खेलों 2030 और 2034 की मेजबानी के लिए कौन से देशों को चुना है? इसके ऑप्शंस हैं कतर सऊदी अरब, कतर चीन, इंडोनेशिया जापान, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है Qatar Saudi Arab. OCA Olympic Council of Asia ने 2030 के लिए जो एशियाई खेलों की मेजबानी करेगा उसके लिए कतर और 2034 के मेजबानी के लिए सऊदी अरब को चुना है। इसके अलावा 2022 में चीन करेगा मेजबानी एशियाई खेलों की और 2026 में जापान करेगा। एशियाई खेल ओलंपिक के बाद दूसरा मल्टी स्पोर्ट्स गेम है, ओसीए द्वारा आयोजित किया करवाया जाएगा। प्रथम एशियाई गेम उन्नीस सौ इक्यावन में आयोजित हुआ। कतर कतर फीफा विश्व कप 2022 की भी मेजबानी करेगा। कतर की राजधानी है दोहा और इसके जो प्रधानमंत्री हैं वो हैं खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज अल थानी। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, हाल ही में भारत ने ओडिशा के बालासोर तट से कौन सी दो मिसाइलों का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? इसके ऑप्शन हैं आकाश, पृथ्वी टू, सागर, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है पृथ्वी टू। भारत ने ओडिशा के बालासोर तट से दो पृथ्वी टू मिसाइलों का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। यह सरफेस टू सरफेस मार करने वाली बैलिस्टिक मिसाइल है और ये DRDO Defence Research and Development Organisation के IGMD Integrated Guided Missile Development Programme के तहत विकसित की गई है। इसकी रेंज है 350 किलोमीटर और यह 500 से 1000 किलोग्राम परमाणु वॉरहेड ले जा सकता है। डीआरडीओ इसके जो चीफ हैं वो हैं जी सतीश रेड्डी। इसके अलावा इसरो ने नेत्र स्पेस सिचुएशन अवेयरनेस के लिए डेडिकेटेड कंट्रोल सेंटर की स्थापना की है और नेत्र का जो मुख्य उद्देश्य है वो है जो इंडियन स्पेस एसेट्स हैं उनको अंतरिक्ष के मलबे से बचाना। अंतरिक्ष में बहुत ज़्यादा मलबा है और भारत की जो सैटेलाइट्स हैं कहीं उनसे टकरा न जाएं, उनको नुकसान न कर दें, इसलिए वे इसरो ने नेत्र एक जो एक अवेयरनेस सेंटर है ये खोला है।
ISRO Indian Space Research Organisation, इसके अध्यक्ष हैं के सिवन और हेडक्वार्टर है बेंगलुरु, कर्नाटक। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, हाल ही में एक भौतिक वैज्ञानिक का निधन हो गया, इन्हें फाइबर ऑप्टिक्स का जनक कहा जाता है। इनका नाम क्या है? नरेंद्र सिंह कापनी, रोडम नरसिम्हा, अस्ताद देबो, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है नरेंद्र सिंह कापनी। नरेंद्र सिंह कापनी जो कि एक भौतिक वैज्ञानिक थे, इनका निधन हो गया है और इन्हें फाइबर ऑप्टिक्स का जनक कहा जाता है। इसके अलावा रोडम नरसिम्हा, इन्हें ये पद्म भूषण और पद्म विभूषण अवार्डी हैं और ये एक अंतरिक्ष वैज्ञानिक थे, इनका भी निधन हो गया है। अस्ताद देबो, इनका भी निधन हो गया है। ये भी ये शास्त्रीय नृत्य कथकली करते थे। इसके अलावा हमारा आज का अगला क्वेश्चन, फाडा एएसडीसी ने भारत की ऑटो डीलरशिप में डिजिटल स्किल के अंतर को कम करने के लिए किसके साथ साझेदारी की है? इसके ऑप्शंस हैं Google India, Amazon India, Facebook, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है गूगल इंडिया। गूगल इंडिया के साथ फाडा और एएसडीसी ने भारत की ऑटो डीलरशिप के डिजिटल स्किल के अंतर को कम करने के लिए साझेदारी की है। FADA Federation of Automobile Dealers Association, इसके अध्यक्ष हैं विंकेश गुलाटी और हेडक्वार्टर है New Delhi. ASDC Automotive Skill Development Council, इसके अध्यक्ष हैं निकुंज संघी और इसका हेडक्वार्टर है भी न्यू दिल्ली में है। गूगल गूगल के सीईओ हैं सुंदर पिचाई, हेडक्वार्टर है कैलिफोर्निया अमेरिका। और गूगल तो वर्ल्ड वाइड है और गूगल इंडिया, गूगल इंडिया के जो एमडी और सीईओ हैं वो हैं संजय गुप्ता। इसके अलावा गूगल इंडिया ने मेक स्मॉल स्ट्रॉन्ग अभियान भी शुरू किया था जो कि व्यापारियों और ग्राहकों की मदद करेगा। इसके अलावा अमेजन इंडिया के साथ सी आई आई ने एक समझौता किया था जो कि 10 राज्यों में एमएसएमईज को ई कॉमर्स लाभ पहुंचाएगा। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, हाल ही में भारत का आईएसओ सर्टिफिकेट प्राप्त करने वाला पहला चिड़ियाघर कौन सा बना है? इसके ऑप्शंस हैं Nehru zoological park, animal theme park, safari park, butterfly zoo. इसका राइट आंसर है नेहरू जूलॉजिकल पार्क।
नेहरू जूलॉजिकल पार्क इंडिया का पहला आईएसओ सर्टिफिकेट प्राप्त करने वाला पहला चिड़ियाघर है और इसमें यह तेलंगाना में है। और इसमें जो पैरामीटर्स लिए जाते हैं वो थे चिड़ियाघर में, में जो मानदंड दिए हैं उनको अच्छे से पालन करना, जैसे विशेष रूप से स्वच्छता मीन्स क्लीननेस होना चाहिए, पशु प्रजनन और पशुओं की देखभाल, पशुओं को कैसे खिलाते हैं, इन सभी बातों का ध्यान रखना पड़ता है। और इन सब पैरामीटर्स पर नेहरू जूलॉजिकल पार्क खरा उतरा। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, हाल ही में इंडिया ग्रिड ने क्रिटिकल पावर इंफ्रास्ट्रक्चर के डिजिटल परिवर्तन के लिए किसके साथ टाई अप किया है? इसके ऑप्शंस हैं इफ्को, आईबीएम, फेसबुक, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है आईबीएम। इंडिया ग्रिड ने क्रिटिकल पावर इंफ्रास्ट्रक्चर के डिजिटल परिवर्तन के लिए आईबीएम के साथ टाई अप किया है। आईबीएम इंटरनेशनल बिजनेस मशीन, इसके सीईओ हैं अरविंद और हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क यूएस। आईबीएम इंडिया, इसका हेडक्वार्टर है बेंगलुरु कर्नाटक। एमडी सीईओ हैं संदीप पटेल। और इंडिया ग्रिड, इंडिया ग्रिड यह के के आर और एस पी जी वी एल द्वारा चलाई गई भारत की पहली सूचीबद्ध बिजली के क्षेत्र के बुनियादी ढांचे में बुनियादी ढांचे निवेश ट्रस्ट है। इसके जो सीईओ हैं किसके, इंडिया ग्रिड के, वो हैं हर्ष शाह और हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली। हमारा आज का अगला question, best FIFA man player award 2020 किसने जीता? इसके ऑप्शंस हैं जेरगन क्लॉप, रॉबर्ट लेवा लेवांडोव्स्की, क्रिस्टियानो रोनाल्डो, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है रॉबर्ट लेवांडोव्स्की। इनको best FIFA man player of the award मिला है। और जो जेरगन क्लॉप हैं इनको बेस्ट कोच का अवार्ड मिला है। और अगर महिलाओं में बात की जाए best women player award, FIFA women player award, तो यह लूसी ब्रॉन्ज को गया। और महिला कोच जो कि बेस्ट फीफा में जो बेस्ट महिला कोच हैं वो हैं सरीना विगमैन। और जो ये रॉबर्ट लेवांडोव्स्की हैं ये पोलैंड से संबंध रखते हैं। फीफा इसका हेडक्वार्टर है ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में और इसकी जो चीफ हैं वो है जियानी इन्फेंटिनो। फीफा ने उन्नीस सौ इक्यानवे से विश्व पुरस्कार देने शुरू किए थे। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, इकोनॉमिक्स डिप्लोमेसी वेबसाइट किसने लॉन्च की है? इसके ऑप्शंस हैं निर्मला सीतारमण, एस जयशंकर, अनुराग ठाकुर, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है एस जयशंकर। एस जयशंकर ने इकोनॉमिक्स डिप्लोमेसी वेबसाइट लॉन्च की है। एस जयशंकर हमारे विदेश मंत्री हैं और राज्य मंत्री हैं वी मुरलीधरन। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, न्यूट्रलिटी का अंतर्राष्ट्रीय दिवस 2020 कब मनाया गया? ऑप्शंस 11 दिसंबर, 12 दिसंबर, 13 दिसंबर, 14 दिसंबर। इसका राइट आंसर है 12 दिसंबर। 12 दिसंबर को न्यूट्रलिटी का अंतर्राष्ट्रीय दिवस 2020 मनाया गया। इसके अलावा 12 दिसंबर को ही अंतर्राष्ट्रीय सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज दिवस भी मनाया गया। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, विश्व अरबी भाषा दिवस 2020 कब मनाया गया? इसके ऑप्शन है 15 दिसंबर, 16 दिसंबर, 17 दिसंबर, 18 दिसंबर। इसका राइट आंसर है 18 दिसंबर। 18 दिसंबर को विश्व अरबी भाषा दिवस मनाया गया और इसका विषय था अरेबिक लैंग्वेज एकेडमिक नेसेसिटी और लग्जरी। इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस भी 18 दिसंबर को मनाया गया और इसका थीम था रीइमेजिंग ह्यूमन मोबिलिटी। अल्पसंख्यक अधिकार दिवस यह भी मनाया गया है 18 दिसंबर को ही। और 16 दिसंबर को राष्ट्रीय विजय दिवस मनाया गया। क्यों? क्योंकि 1971, 1971 में भारत और पाकिस्तान के युद्ध में भारत ने पाकिस्तान को हराकर बांग्लादेश, जो एक हमारा पड़ोसी देश है, इसका आज़ाद करवाया था। मीन्स यह एक अलग देश बनाया था, पाकिस्तान का अलग से हिस्सा था, इसको अलग देश बनाया था। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये करंट अफेयर सेशन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक शेयर कमेंट्स करें एंड बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको मेरे आने वाली सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहे। Thank you.